मार्क जकरबर्ग, जिनकी फेसबुक है, शायद आपको पता होगा इन्होंने ही बाद में whatsapp और Instagram को खरीद लिया था और अभी हिंदुस्तान में रिलायंस जियो के साथ में 9.99% की हिस्सेदारी करने के बाद में हिंदुस्तान में जियो मार्ट whatsapp ऑर्डर सर्विस की शुरुआत की है, जिसकी हेल्प से आप whatsapp पे ऑर्डर करके अपने घर पे सारा सामान मंगा सकते हैं। और इस पे कैसे ऑर्डर करना है, कब पेमेंट करना है, सारी चीजें हम स्टेप बाय स्टेप बता चुके हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में वीडियो का आप जाके चेक कर सकते हैं। खैर, अब बात करते हैं whatsapp की। तो whatsapp हिंदुस्तान में पेमेंट और credit की सर्विस शुरू करने वाला है। पेमेंट का सीन यहां पर सिंपल है, जैसे फोन पे, गूगल पे और पेटीएम में जो लेन देन होता है सिंपल वैसी सारी चीजें रहेंगी। लेकिन यहां पर credit में दो चीजें हैं। पहली चीज ये कि कस्टमर्स को मिलने वाला ये जो credit है, क्या ये माइक्रो Loan होगा या फिर पेमेंट पोर्टल के जरिए सामान खरीदने वाला Loan होगा, ये चीज फिलहाल अभी क्लियर नहीं हो पाई है। वैसे whatsapp के हिंदुस्तान में लगभग 400 मिलियन यानी कि 40 करोड़ यूजर्स हैं और ये जो फीचर है पेमेंट वाला, ये टेस्टिंग के लिए रोल आउट किया जा चुका है लगभग 1 करोड़ यूजर्स के लिए। रिपोर्ट्स ये भी कहती हैं कि अमेजन और फ्लिपकार्ट पर जो हमें पे लेटर का ऑप्शन मिल जाता है, जिससे कि आप सामान या फिर जो यूटिलिटी बिल पेमेंट होता है उसमें आपको Loan मिल जाता है, जिसकी हेल्प से आप जो पेमेंट होता है या तो बाद में पे कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो इंस्टॉलमेंट में 6 या फिर 12 महीने के हिसाब से अपनी श्रद्धा अनुसार पेमेंट कर सकते हैं। तो कुछ ऐसा ही सीन रहने वाला है whatsapp में। वैसे हिंदुस्तान में इसे रोल आउट करने के लिए एनपीसीआई यानी कि national payment corporation of India से whatsapp की बातचीत चल रही है और एक बार क्लियर होने के बाद पूरे हिंदुस्तान में इस सुविधा का हमें फायदा उठाने को मिल जाएगा। और मोबाइल पेमेंट को सक्षम बनाने के लिए फोन पे या फिर गूगल पे की तरह ही जो अपना whatsapp payment है वो भी यूपीआई यानी कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस का इस्तेमाल करती है। तो ये तो सारी बातें थी मोबाइल से पेमेंट यानी कि लेन देन को लेकर। अब बात आती है कि whatsapp से हमें Loan कैसे मिलेगा। तो कई सारी मोबाइल एप्लीकेशंस हैं जो इंस्टेंटली आपको लगभग पचास हजार रुपए तक का Loan दे देती हैं। आपका बैंक का जो हिसाब किताब है उसे देखने के बाद, जिसके लिए आपको अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड और पे स्लिप शायद देनी होती है कंपनी के लिए। तो कुछ ऐसा ही सीन रहने वाला है whatsapp payment के अंदर, जिसकी हेल्प से whatsapp से आपका जो credit है वो हो पाएगा, Loan हो पाएगा। वैसे जो शाओमी है उसने भी अभी अपना मी क्रेडिट करके एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है, जिससे भी आप Loan ले सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपकी जो मैंने बताया आधार कार्ड, पैन कार्ड और ये पे स्लिप, मतलब बैंक का लेन देन और रिकॉर्ड ठीक ठाक होना चाहिए तो ये आपको Loan मिल पाएगा। तो TECHNOLOGY की वजह से काफ़ी सारी चीज़ें आसान होती जा रही हैं। वैसे आपकी क्या राय है इस whatsapp payment service को लेकर, बताओ यार कमेंट करके। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपका कोई सवाल या सजेशन है तो जरूर दर्शाएं अपनी इच्छा को कमेंट सेक्शन में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद VERY MUCH.